नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सेकंड ग्रेड 2016 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सेकंड ग्रेड 2016 के मंडल आवंटन जल्दी होने वाले हैं। तो अभ्यर्थियों के मन में सबसे बड़ा सवाल ये है कि समान मंडल रहने पर काउंसलिंग होगी या फिर नहीं होगी। तो दोस्तों, इसका उत्तर यहाँ पर निदेशालय से आया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीरज कांडपाल ने ये उत्तर दिया है। संस्थापन एफ अनुपाक से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय राजस्थान बीकानेर से ये उत्तर प्राप्त हुआ और उन्होंने कहा है कि नहीं, मंडल वही मिलने पर दोबारा काउंसलिंग नहीं होगी, मंडल चेंज होने पर ही काउंसलिंग होगी। यानी कि यदि आपका मंडल चेंज नहीं होता है तो काउंसलिंग नहीं होगी और मंडल चेंज होने पर ही काउंसलिंग करवाई जाएगी। तो दोस्तों, यदि काउंसलिंग नहीं होती है सेम मंडल रहने पर तो उन अभ्यर्थियों के साथ भारी अन्याय होगा, क्योंकि उनका मंडल हालाँकि एक रे एक है, लेकिन उसमें भी दोस्तों मंडल में 200 से 250 किलोमीटर का ये अभ्यर्थी बैठे हैं और वापस उनकी दोस्तों काउंसलिंग होती है तो नज़दीक आने के उनके चांस बनते हैं। यदि सेम मंडल में काउंसलिंग नहीं होती है तो फिर दोस्तों तीन से चार महीने के बाद फिर से उनको ट्रांसफ़र के लिए चक्कर लगाने पड़ेंगे। इसलिए दोस्तों हमें कोशिश करनी चाहिए कि पूरी काउंसलिंग हो, चाहे मंडल सेम हो या फिर नहीं हो, क्योंकि मंडल दोस्तों सेम रहने पर काउंसलिंग नहीं होना उन अभ्यर्थियों के साथ अन्याय है। इसके लिए हमें रेस्टा के पदाधिकारियों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनका समर्थन करना चाहिए और उनसे दोस्तों ये कहना चाहिए कि हमारी संपूर्ण काउंसलिंग करवाई जाए। और साथ ही साथ शिक्षा मंत्री है, जो भी विधायक है, उन सभी से मिलकर हमारी कोशिश यही रहनी चाहिए कि संपूर्ण भर्ती की काउंसलिंग होनी चाहिए, चाहे मंडल चेंज हो या फिर नहीं हो, क्योंकि मंडल सेम रहने पर भी दोस्तों उन अभ्यर्थियों के साथ अन्याय होगा, क्योंकि अभी भी वो काफ़ी दूर दोस्तों रह जाएँगे, क्योंकि दो सौ से ढाई सौ किलोमीटर और कई मंडल ऐसे हैं जिसमें तीन तीन सौ किलोमीटर का दायरा है, तो उनके साथ दोस्तों अन्याय है। इसलिए सभी संपूर्ण मंडल की काउंसलिंग यहाँ पर होनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।